सकते हैं। तो तीरे दिर लोग यहां पर दीखें। लोग जोड़ना स्टार्ट हो चुके हैं, सभी का सवागत है, वेलकम है। जितने लोग यहां पर जोड़ा है, सभी लोग बता दीजिए। अवाज सब को क्लीर आ रही है न। चारी आये होप सब को आवाज जो इहां पर क प्रयास करेंगे इसका जो सभी तरप का क्या हो जाएगा देखिए सुचित्रा जो है पुस्पा से लंबी है लेकिन मालती से छोटी है तो जो कोशन कहे रहा है यहाँ पर उसको करती है चलो यहाँ पर पहले मालती से छोटी काँ है सुचित्रा है मालती से छोटी सुचित्रा ह होगी और सूच्च तरह लंबी किस्ते हैं जो कह रहा हूँ सको देखो भाई लंबी पुस्पा से हैं पुस्पा से लंबा कर दिया हमने, आगे कह रहा है, और गीता विजी से छोटी है, विजी पुस्पा जितनी लंबी नहीं है, यानि कि पुस्पा से जो छोटी हो जाएगी, विजी हो जाएगी, और विजी किस से लंबी है भी, गीता से लंबी है, तो देखे, पूरा का पूर आरे सबसे बीच में अगर देखा है तो पुश पा यहांपर साफसाथ दिख रहा है फुश पा यहांपर सबसे बीच में नहीं पर आप जो सहित्तर आपका क्या हो सकता है जब आप देखियेए पर आना सुरू हो गया है तो इस परस्निका जो तो सहित्तर आपका क्या हो सकता है है!! एक का मतलब एक होता है , यहांपर देखो से एक और एक को भी जोड़ दो सब्लाइब थ्यत्य जोड़ेंगा। यहां पर एक और तीन हो जायेगा। यहांपर एक और दो को जोड़ेंगे तीन हो जायेगा tub culture चार एक तीन हो गया तो वही सेम चीज्ज आपका महल में भी करना साथ ही हो तो महल में भी कैसे कर लेंगे यम को मतलब कितना होता है अगला कोशन दिखी आपने और प्दिखेंगे हैं ध्यान है तो तो अगला नमबर बताए किसका हो सकता है पर्यास करिए थोड़ा-थोड़ा और जवाब जो देने का पर्यास करेंगे चली भड़ा आपड यहाँ पर जवाब जो देते हुँआ चलेंगे कि चली अरनो ठाकुर जी जो भी है सभी लोग बताते हुआ चलिएगा जब आप देखें, आप पराना शुरू हो गया, तो यहाँ पर जो सरी तरप क्या हो जाई, किसी लोग, कुछ लोग को कितना भी समझा दिया जाए, वो लोग स्रिफ बाते ही करते हैं, ठीक है, स्रिफ बाते ही करते हैं, फिर और दूसरों को पर फिर ब्लेम लगाते हैं, तो मत बोलिएगा कि मुझे क्यों time out किया गया और किसी को क्यों नहीं किया गया क्योंकि और किसी को करता तो उसी को पता चलता है तुम्हें नहीं पता चलता है तो यहाँ पर देखे क्या हो जाएगा यहाँ पर देखो आई B, K, K आ जा रहा है, N, O, P S, T, U, O के बाद P के बाद Q, R का gap है, S आ गया, ठीक है, J के बाद D tornado, CAP drive U के बाद V और W का gap हो जाएगा, V और W के बाद क्या आ जाएगा, V, और W, के बाद देखा जाएगा, धुस्तों क्या, V, W, X, Y आई और बीच में आपका जड़ा जाएगा तो यह जड़ वाई कौन से ऑप्सिन में आ रहा है और देखिए डी में आ रहा है तो जीते लोगों नहीं पर जवाब दिया है वो लोग यहां पर जो बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे चली अगला कोशन देखिए आप से यहां पर भाँ जोड़ा है चले आप पर में संक्या आप जोनटे हो चलना है देकता कितो लोग सही जवाब डेते हैं नो एक पर में एक हो वक्रॉय निए ला इसका बर्गूल निकालना पॉसिबल नहीं है इसको यह ब exhibitions निकालना पॉसिबल नहीं है इसको ऑ-बर्ड़े बी के लिखा जासे कि उसको परिमे बोलते हैं तो यहाँ पर जित्ते लोग आपस नमबर सी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे अगला कोशन देखें आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है यह किसी कोड़ भासा में प्लस का मतलब गुड़ा हैं बहुत अच्छी बात है काफी सारे सातियों के जवाब देखें आप बिल्कुल सही आ रहे हैं चलिया यहाँ पर देखें पिचास है और जो कह रहा है पलस का मतलब किया आपका गुड़ा है तो गुड़े कितना हो जाएगा आपका 65 हो जायगा इसी को दो soliwe करना साथ ही हो यहाँ पर 50 दिये हैं कितना हो जाएगा 150 बागे 5 करेंगे तो 25-5 125 और प्लस कितना हो जाएगा 25 हो जाएगा यहाँ पर 25 बाध प्लस में 25 मैंनस में कड़ गया बचा कितना आपका 150 बचा साथ ही तो यहां पर जित्त लोग 150 जवाब दे रहे हैं, वो लोग यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए, बहुत उच्छी बात है, जित्त लोग उने आपर जवाब दे opposite number C वाला, वो लोग यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नोटिफिकेशन नहीं आया तो टेलिग्राम तो है ना टेलिग्राम पर जूड़ जो नोटिफिकेशन मिलता रहेगा रस्तूगी जी अगला कोईशन देखिए आप से यहां पर क्या पूछा किया ध्याम से देखिएगा आपको बताना नेमले के तंकों कि स्रिंखला में अंत म देखिए यहां पर रिक्तस्थान जो दिया गए यह क्वेस्शन मार्क जो लगा हुआ है यहां पर क्या आसकता है दो तीन चार छे साथ दस 11 15 16 16 56 नमबर बताई क्या होसकता है फटफट यहां पर जवाब जो देने का प्रयास करेंगे 56 अगर देखा जाए तो देखिए क्य 15 16 और 5 कितना हो जएगा आपका 21 हो जाएगा ठीक है तो 22 और छे एड़ करेंगे न गोड़ेक्व मुझान नहीं पर क्लियर आख यहाँ बेलकूल यहाँट स्सक्राइब जई सवaking सकतPS यह रहीं है ऐस ऊहरेक्षण के तरफ अगले कोशन की तरफ यहाँ Subscribe करते चलेगा अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो ना इनों कि यह कोशन आपके थोड़ा सा टफ टिपिकल होने वाला है मैं आपको देखिए जो हिंदी में लिखा गया इसको मैं सीधे लिख देता हूँ कौन किसको क्या दर्सा आ रहा है तो यहां पर देखिए क्या कह आउसदी को दिखा रहा है और इसके बाद कह रहा है तिरभुज नर्तिकी को दिखा रहा है यह आउसदी विक्रेता याद रखेगा नर्तकी मतलब डांसर्स होते है ठीक है फीमिल डांसर्स तो नर्तकी को दिखा रहा है चले वह नर्तकी हो गया इसके बाद जो आपका वृ अक्षरों का कौन सा समू, इस्त्री रोग विसेसग्यों को दर्साता है, जो ना तो महिला है ना ही निर्तक है, यानि कि हमको महिला नहीं चाहिए, तो महिला वाला काट दिया हमने, ना ही निर्तक चाहिए, तो निर्तक में जितने हैं उनको काट दिया, हमको इस्त्री रोग व जवाब दिया है वो साथ ही यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे अगला कोशन देखे आप से क्या पूछा गया है 500 विक्तियों के एक समूह में 300 विक्ति केवल हिंदी बोल सकते हैं 120 केवल अंग्रेजी बोल सकते हैं और हिंदी अंग्रेजी दोनों बोल सकने वाले वि यह पर जितने लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर क्या हो जाएंगे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे चलिए बहुत ही अच्छी बात है काफी लोगों ने देखिए यहाँ पर जवाब जोब देने का प्रयास किया है और सभी लोग जवाब देने का प्रयास कीजिएगा यह सेम कोशन कल हो चुका है किसी संख्या का तीन बटे आट दो बटे साथ का योग तीन सो सत्तर हो तो संख्या क्या होगी 21 21 सातियां 21 प्लस 7886 अर्दुनी 16 अगस हो जाएगा बराबर कितना आपका दिया गया 37 दिया के साथ यह 21 और 11 मिलकर कितना हो जाएगा 37 एकस बराबर 376 इदर है 36 अधर आजाएगा तो गुड़े 6 अजाएगा इसको गुड़ा करेंगे तो साथ दामा हो 56 इतना पांचसाथ देकि एंसर आगया तो दरपढ प्रत्वे मताइए क्या हो जाएगा मैंने आपको क्या आता था जब इस तरह का कोशन आपके पेपर में आता है तो 11 बजकर साथ मिनट में से हम लोग क्या कर देते हैं घटा देते हैं यहाँ पर 11 साथ बज कर साठक जाएंता तो टूटल किना जाएगा आप उससे दरपड में कितने वज़य आप बज करके ज़रूर देख लीजेगा चलिए ग्यारा साथ बस आपको इतना याद रखना है जब भी दरपड प्रत्विम पूछाओ आपके पेपर में दरपड ही ज्यादा तर पूछा आता है वाटर बहुत कमाता है अगला कोशन एक अनुक्रम दिया गया है 462, 420, 342 इन में गटा देते हैं 42, कितना आ जाएगा आपका 420 आ जाएगा, तो 42 अगर फिर से घटा कर देखेंगे 442 में से, नहीं, एक काम करते हैं 42 है ना, तो 420 में से हम लोग इससे 4 कम घटा हो, क्योंकि 4 कम यहां भी हो रहा है, यहां दिखेंगा 38 घटाएंगे, तो आपका देखो 342 42 आ जाएगा, आ जाएगी नहीं आ जाएगा, तो यहां पर देखा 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 जाएगा, तो यहां पर 462 में से 42 को घटा दिया, अगर 420 में से हम लोग 42 को घटाते हैं, तो 10 में से दो ग चल लें यहां पर पहले 42 घटा फिर 40 घटा तो अब 380 में से 38 घटा हो जानी कि चार चार नहीं दो-दो कम किया गया तो कितना आ जाएगा पहले 42 घटा है तो यहां पर जितने लोग ने 380 जवाब दिया है option नमबर वह लोग यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे चलिए अगला कोश्ण देखते आपसे यहां पर क्या पूछ गया है ध्यान से देखेगा और सभी लोग यहां पर जवाब देने का प्रयास कीजिएगा कोशन दिख रहा होगा शाच्षट नमबर कोशन है जवाब देती हो चलिएगा यहां पर बताना है सजी विसम आकरिती ज वाला ऑप्षन देखो सम्में विकर्ड खीचे गए हैं लेकिन यहां पर देखा यहां तो विकर्ड खीचने में थोड़ा सा आलस्पन दिखा दिया गया है तो यहां पर ऑप्षन बज़िए इसका सी दिया गया है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा लियर है चलिए अगला कोशन यह आपका उत्तर होता है और दोस्तों यह नीचे जो दिया गया यह आपका दक्षन होता है ठीक है राम जो है उत्तर पश्चिम में चार क्लिमेटर पैदल जाता है अब देखो आपकी दिसा गया है यह वाले दिसा हो जाएगी मालेते कोई विक्ति यहाँ पर है तो यह ऐसे यहाँ पर है दक्षे पर यह होता है तो इधर कितना आता पर आपका तीन आता है तो यह तो पूछा गया है कि यह दूरी कितनी हो जाएगी तो यह आपका 90 नबर डी जवाब दिया है वह लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल पर जो हो जाएंगे चलिए अच्छा कोशन था वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे चलिए साथ यो आते हैं बढ़ते हैं अगले कोश्चन की तरफ तो क्या पूछा गया है अगया देखें यहां पर पांच शोरी 69 नमबर कोशेशिंग आपके तीन ग्यारा तेरा सत्रह तीन है ग्यारा है यहां ग्यारा है उसके पाथ साथ चोदा देखो यहां पर 11 में 3, 8, 11, 13, 4, 17 गर चलो 3, 2, 5 1, 4, 6, 47, 44, 4, 7, 17, 17 यहां पर अगर देखा जाया तो देखें सिम्पल सी वात है यहां पर ऑप्स नंबर जो इसका D वाला दियागा सत्रा और इकत्र में बहुत जादा और स्रीव आपका डबल दब मतलब सत्रा उसका पोड लिए लिए सबसे आसान सा दरीका क्या है पांच और दस और पंदरा और यक्स दिया गया है इन सब को जोड़ करके कितने नंबर से हैं एक दो तीन चार नंबर चार से भाग जिदो ऑसत आ जाता उसत कितना दिया गया बीस दिया गया है इसको हल कर लो पंदरा तुस पचीस पांच तीस प्लस यक्स बटे चार चार को गुड़ा करेंगे बीस में कितना हो जाएगा बहुत है अच्छी बात है जितने लोग पर पचास पचास जवाब दे रहे हैं वह लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे एक एक लाइक एक सेर्ज हो करते हुए चलिएगा अगला कोशन देखिए आप से यहां पर क्या पूछ आगया ध्यान से देखिएगा नि सबी में अब देखो एक का मतलब होता है एक जट का मतलब होता है 26 ठीक है यहाँ पर 26 से कितना वागया 27 हो गया यानि कि एक का पूछ जवाब दिया है यह आपका डिफरेंट हो जाएगा ठीक है तो जितने लोग ने यहाँ पर जवाब दिया है और डी वाला वो लोग यहा लुप्त संख्या ग्याद करते हूं लुप्त संख्या बोलते हैं यहां पर यह देखो यह क्वेशन मार्ग दिख रहा है ना इसके अस्थान प्रश्ण है थोड़ा सा प्रयास करेंगे तो अपने आप जवाब जो यहां पर आपका सही आएगा चलिए करी दो तीन पांच चलो ओएज देखते हैं कितने लोग आप यहाप देते है अब यहां पर दो even दें थीन थीन दोपांच हो गया ना इसका यहां पर देखो पांच 3-8 होता है 4-12 होता है बारा-पांच 17 शोता है इस और साथ कितना ऐसाएगा तीस आजाएगे कोई अच्छा ही स्रीज चल लाए यहां पर देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ तीस आगे और तीस और आठ देखो आपका यहां पर तीस देख सकते हैं कितनी धमाकेदार स्रीज चल लए थी कोई गैस भी नहीं कर पाता अगर इसने एक बार दूब पर इसको सही से पढ़ा नहीं होता हो यहां पर जितना जवाब देरें आफसर नमबर सी वाला वो लोग यहां पर जो है बिल्गुल करेक्ट हो जाएंगे चले चले यहां पर जो समझ में आ गया ना क्या चला आता है अगला कोईशन देखिए आप से यहां पर क्या पूछा बनता है है कि घ्रक कि थोड़ा सा यह कोश्चन आपका उलटा से नीचे से व्रणाना पड़ेगा नहीं तहीं तो अल्टा हो जढ़े करते हैं तो यहां पर यह देखिए उपर बाद 6 है तो यह चार है तो चार चार आट होट 6 यानि कि आपका एक फिगर इस तरह से बनके आएगा देखो ध्यान से कैसे होना यह आपका 6 है यह आपका 8 है तो पाइथा को रस्तिरम से आपका 10 होना तो 10 क्लोमेटर जितने लोग जवाब दे रहें और लोग यहां पर जो है बिलकुल करेक्ट हो जाएंगे ठीक है जितने भी साथी जितने दोस्त यहां पर आप सब्सक्राइब देने का परियास कीजेगा आपको यहां पर उताना है कि तिर्भूज है तिर्भूज हो की संख्य चार पांच छे तरिवुज तो आपके एक आखर वाली हो गए दो आखरेट वाले देखो हमें 1 जोटल 4 हो जाएंगे 168 लिए अब 12 जिए यह दो पर सब्सक्राइब देल कहां हो जाएंगे जितने लोगों ने आपर जवाब दिया और दी वाला वो लोग आपर जो बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे चलिए साथी आते हैं अगले कोशन की तरफ तो अगला प्रशन देखें आप से यहां पर क्या पूछा गया है ध्यान से देखें और सभी लोग जवाब देने का प्रयास कीज़ेगा यदि प्रत्विम एक बजकर 40 मिन्ट हो रहा है तो वास्तिविक समय मैं आपको उता है घड़ी में प्रत्विम वाला कोशन है तो एक चीज़ याद रखें ग्यारा बचकर 60 मिन्ट क्या याद रखना है ग्यारा बचकर 60 मिन्ट याद रखना उसमें से घटा देना आप सभी को यहाँ पर देखें ग्यारा बचकर 60 मिन्ट में से एक बचकर 40 मिनट को घटा देंगे तो आपका वास्तिविक समय भी आ सकता है तो 20 और 11 से 10 तो 10 बचकर 20 मिनट आ जाएगा ठीक है जितने लोग यहा आपर क्या पूछा गया है चलिए बहुत अच्छे अच्छे कोमेंट आ रहे हैं अभी बाबू ब्लॉक कर दिया रिदेंसर मतलों यह प्रकास को सुबह कहते हैं सुबह को अंधेरा अंधेरे को रात रात को धूप तो समानता हम कप सोते हैं अब अपने पारे मत बतेगा यह वाला वो लोग यहाँ पर जो बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे चलिए कि क्लियर हो गया नहीं यहां तक चलिए अगला कोशन देखिए आप से यहाँ पर क्या पूछा गया है ध्यान से देखिएगा पिता और पुत्र की आयू पिता और उसके पुत्र की आयू का मध्यमान 27 वर्ष यानि कि माले ते पिता आपका यक्स है देखो 27 वर्ष है पहले ऑप्छन से एकर लगाने कोशि़ करेंगे तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्छन उठाते हैं 22 और 12 इनका मध्यमान देखो 22 प्रस बारा बटे दो करो, देखते हैं 27 आता कि नहीं आता, तो दो दो चार, चार एक पांच, बटे दो, यानि कि 27, इनका मध्यमान तो 27 आ गया, वो इससे मध्यमान सब का 27 ही आएगा, लेकिन दूसरा कंडिजन क्या कह रहा है, कि 18 साल बाद पिता की आगी, पुत्र की आगी दुगनी हो गई न, तो पहले option से देखिए, आपके यहाँ पर लग जा रहा है, पहले option से यहाँ पर निकल के आ जा रहा है, कि वह मध्यमान 27 आ रहा है, और age में दुगने का अंतरा जा रहा है, 18 साल बाद, और सब में 18 साल बाद यह अंतर नहीं आएगा, तो option नमबर जित पिता है, CB की पुत्री है, DB का भाई है, EA का पुत्र है, C और E की बीच में क्या संबंद होगा, देखते कि लोग यहाँ पर सही जवाब देने का प्रयास करते है, question number 78 का जो सही तरा का क्या हो जाएगा, AB का पिता यानि की B जो है, A का पुत्र है, A जो इसका पिता हो समझ येगा, और समझते हो चलिएगा इस प्रशन में, देखते हैं कि कैसे आपर जो आपका इंसर नहीं आता है, आएगा इंसर और बिलकुल आएगा, परिसान मत होईएगा, उसके बाद कहा रहा है कि CB की पुत्री है, B की पुत्री हो गए, C आपर ये पुत्री हो गई, च और E के बीच में क्या सम्झत है, अब बाई B का भाई है, E और C की पुत्री है, C तो C और E के बीच में भती जी और चाचा का सम्झत हो जाएगा, तो चाचा और भती जी जितने लोग यहां पर और C जवाब जाये रहे हैं, चाचा भती जी वो साथ हम पर जो है बिलकुल कर कि हां नहीं जो जाएगा इस प्रशन कर देखते हैं कितना लोग आपड़ सही जवाब देते हैं इस प्रश्ण में वह एक संख्या का एक च्वताइग यानिक मालेस इस संख्या आपका यक्स है ठीक है, उस संख्या का एक चवथाई, उसका एक तिहाई, बटे तीन, बराबर कितना दिया गया है, यही तो हो जाएगा न, बराबर कितना दिया गया है, यहाँ पर दिखे आके क्या हो जाएगा, समझेगा, इस यक्स का मान निकालना है, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा यहाँ पर कुछ mistake हो रहा है, अच्छा ठीक है, संख्या पर निकाल लेते हैं, पंदरा, चार्थ यहीं कितना होता है, बारा, कितना जाएगा फिर फंदरा बरियम 180 आ जाएगा, तो संख्या तो आपका 180 आ गया, आप कहरा है, संख्या का 3 दसवा क्या हो जाएगा, संख्या 180 है इसका 3 दसवा मतलब 3 बटे दसवा भाग क्या हो जाएगा, जीरो जीरो कड़ी का ठाते हैं, कितना कि आपका, चाउवन आ गया, तो जितने लोगों ने चाउवन यानि कि 49 जवाब दिया है, वो लोग यहाँ पर जो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगे, जितने लोगों ने यह यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा, और सभी लोग जवाब देते हो चलिएगा, दी गई आकरेखा कृतियों में से तरल पदार्थ धातु एवा गयस प्रदर्सित करती हैं किनको भाई, चले इस प्रश्ण का सभी लोग जवाब जो जो जेने का प्रया देखाया तो तीनों आपके डिफरेंट डिफरेंट हो जाएंगे, क्योंकि तरल पदार्थ अलग है, धातु अलग है, गयस अलग है, यह दो धातु की तिनों अलग अलग अवस्थाई हैं, तो यहाँ पर जितनको लोग ओप्स नमबर A जवाब दे रहे हैं, वो लोग यहा दूसरे में दो-दो गेंद रखता है, फिर हर तीसरे डिफ्वे में तीन-तीन गेद रखता है, यह क्रम वो आगे जाए रखता है, तो बताई यह अंतिन डिफ्वे में कुल कितने गेद होंगे, तो बताओ भाई, सिंपल सा नंजो, तीन दर्जनानी की टोटल 36 तो आप समझो, पहले वाले डिब्बे में 1-1, दूसरे वाले डिब्बे में 2-2, तीसरे वाले डिब्बे में 3-3 गेंद रखता है, इसी प्रकार 36 वाले, जो मतलब ऐसे देखो, 1-2-3-4, ऐसे 36 वाले डिब्बे में टोटल 36 गेंद होगा, यह तो होगा न, यहापर देखा है, तो चार के बाद देखो, 6 वाला है, तो यहाँ पर इससे समझो, मैं आपको समझाता हूँ, इस कोशन को, फिर से समझ लो, इस कोशन को जो लोग नहीं समझ पा रहे हैं, देखो, समझो, भाई यहाँ पर अगर देखा या, तो डिब्बों के संख्या कितनी है, 36 है, यान कि 36 वे डिब्बे में, 36 का गुरणखंड यह से चलता रहेगा, तो अगर देखा जाए तो आपका क्या हो जाएगा, 36 का गुरणखंड अगर हम लोग करेंगे, तो यहाँ पर आपका 91 आपका एंसर आजाएगा, तो जिते लोग यहाँ पर 91 जवाब दे रहे हैं, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगे, वैसे भी आप लोग एक से लेकर 36 जोड़ करकर देख लिएगा, उतना आएगा, मैं थोड़ा आसान बना एक लिए यह चीज जो है कर दिया, ठीक है, यह गुरनखंड का योग अगर निकालते तो भी आपका उतना एंसर आता, तो जिते लोगों ने आपर option number C जवाब दिया है, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगे, अगला question देखिए आप से यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से पर देखिते हैं, और यह जो है, एक दूसरी की और, यानि केंदर की और मुकर के बठे हैं, तो समझो भाई, यहाँ पर बाया और दाया में बस अमयसा इस चीच को समझेगा, तो यहाँ पर कहरा, AD के सामने बठा है, तो माल लेते है, अगर यहाँ पर होगा, तो D आपका य रहाएगा AD के क्या हो गया सामने बठा है कारा兩 tranh इस एक बीच में है एस और बी के बीच में से है तो यहाँ बी यहाँ भी हो सकता है और तब सी और सी का पॉजिशन कहीं होगा आगे देख लेते हैं क्या कह रहा है F जो है E और A के बीच में बैठा है F जो है E और A के बीच में बैठा है यानि कि A यहाँ पर है अगर हम लोग माल लेते हैं F यहाँ भी ठाल देते हैं तो यहाँ पर E और A के बीच में हो गया तो यहाँ पर B हो जाएगा और यहाँ पर C जो है A और B के बीच में हो जाएगा आगे वह यह लाइन से मिलाएते हैं D के बाए में B हैं तो देखो D के बाए में B हो गया B के ठीक बाए और कौन है भई B के ठीक बाए और आप लोग देख सकते हैं B के ठीक बाए और कौन बैठा हुआ है C बैठा हुआ है तो जित्ते लोग यहाँ पर C जवाब दे रहे है वो लोग यहाँ पर जो बिल्कुल correct हो जाएंगे चलिए बहुत यह अच्छी बात है जित्ते लोग ने और B जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएंगे अगला question देखते हैं आप से यहाँ पर क्या पूछा गिया है किसी महीने की तीन तारी को सो मार पड़ता है तो उस महीने की तारी के तीन दिन बाद यानि की तीन चोविस तारी को कौन से दिन पड़ेगा चले वह देखते हैं कि तो लोग यहाँ पर सही जवाब देते हैं एक तारी को 3 तारी को 100 मार पड़ता है तो 3-7-10 तारी को भी 100 होगा मैं आपको बता है न हर 7 दिन बाद सेंडे डेपीट होता है 17 तारी को आपका क्या होता क्वेशन एक लाइक एक सेर करते हुए चलेगा इस सभी लोग आप जितना जुड़े हुए हैं अगला क्वेशन अकृत करते हुए चल ना है उसके बात आपको यहां पर एक पर ऐसे भर ना यह पर इसके तिया पर ऑप यह पर जाएगा एक आकरित यहां पर रंगा हुआ आएगा और यहां पर आजाएगा जहां पर यहां पर यह होगा यानि कि अगर देखा जाए तो सिंपल सी वात है यहां पर आपस नंबर B वाला काफ लोग जवाब दे रहें B वाली आकरित जो इसको complete करेगी तो B आपस जितने लोग जवाब दे रहें वो लोग यहां पर बिलकुल correct हो जाएंगे clear है? C नहीं होगा दूस्तों यहां पर B वाला जो है correct होगा चली अगला question देखते हैं आप सियांपर क्या पूछा गया है? ध्यान से दिखिएगा राम हुआ सियां किसी घास के मैदान को 12 महीने के लिए किराये पर लेते हैं यदि राम अपनी 120 गायों को 9 महा के लिए मैदान में रखता है तो सियां 3 महीने के लिए मैदान में रखी गायों के संख्या गयात कीजिए ये दिवा राम दौरा किये के किराय का एक उटे तीन गुना ये देखो ये कोशन आपका basically math का आ गया है basically पूरा अच्छे रूप में math का ये दे दिया गया है बट यहाँ पर सब भी मैं आपको haul करके दिखा देता हूं तो भाई देखो 120 गायों को 9 महिने के लिए रखता है ज उसने 120 गायों को तीन मेंने लिए रखा ठीक है ये इनके दौरा रखे गए गायों की संख्या का उन बात आ गया और उसका खर्चा आ गया खर्चा देखे क्या कह रहा है खर्चा यहां पर अगर देखा जा तो यदि किराया जो है गोटे तीन गुना हो ध्याद समझो भाई यह 3 से काट देंगे, 3 तरिक का 9, 32, 360, बटे 1, मराबर कितना आ जाएगा, 3 बटे 1 आ जाएगा, बहुत सिंपल सा कोशन था यहाँ पर 3 से काटेंगे, 12 बार जाएगा, यानि कि यक्स कामान कितना आगई, 120 आ गया, 120 जितनी लोगों ने जवाब दिया है, यहाँ पर C वाला चलिए भई अगला कोशन देखिए आसे यहां पर क्या पूशा गया है एक गली की लंबाई 450 मीटर है गली के एक छोड से दूसे छोड तक बरावर दूरी पर 10 पौधे लगाए गये हैं तो करमागत पौधों की बीच की दूरी कितनी हो जाएगी भई एक गली की लंबाई 450 मी इसकी लंबाई कितनी है आपकी टोटल आपकी 450 है तो आप बताओ भईया यहां पर देखो 50, 50 टोटल कितने लंबाई देखो यहां पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 यानि कि 450 मीटर था बटिन नौ कर दो तो हर पौधे की बीच में दूरी जो दूरी होगी वो आपकी कितनी 50 मीटर क जवाब दिया है वो लोग यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे जब भी कठिन कोशन आता है थोड़ा सा हलका सा अलग कोशन आता तो यह नहीं लगता कि आप लोग कोशन में कुछ नया सीखने को मिलेगा आप लोग तभी कोशन को स्किप करते हैं जो आपको कोशन का समझ में नहीं आता है तो 83 वाले में दूसरा होगा क्योंकि उसी मंध का पूछा है अरे यार 83 कोशन क्या था जे एक बार 83 कोशन में सब लोग अठके पड़े हैं तो 82 हो गया ए तो 82 हो गया तो भाई मैंने उसी महिने का तो निकाल आए ना किसी महिने की तीन तारीक को 100 मोर पढ़ता है ठीक तीन तारीक को क्या है सो मौर है तो 21 तारीक के तीन दिन बाद यानि कि 24 तारीक को कौन से पढ़ेगा तो यहाँ पर तीन दिन बाद हर साथ दिन बाद सेम डे रिपीट होता है तो तीन साथ दस साथ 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 24 तो यहाँ पर सिंपल सा कोशन थे, यहां पर 14 सारी को भी सोम और पड़ेगा, एक कोशन के पीछे इतना क्यों पड़े आते हो आप लोग, जब कोशन नहीं समझ में आते हो तो यहां रिपीट करके देख लिया करो, बार बार कॉमेंट मत किया करो, उस चीज को ले करके, चलिए, फीकर वाला कॉशन है, आपको बताना यहां पर कौन सी प्रश्ण वाजक चिनिक अस्थान पर क्या आएगा, देखते हैं किते लोग आपकर गयस कर पाते हैं, सभी लोग आपर जवाब जो देने का परियास करिएगा, इस प्रश्ण कर जो सही तरह आपका क्या हो जाएगा, चलिए, करके देखी, अलग अलग कcolor किया, यानि कि इसको बीच में से घुसा दिए गया, तो इसको भी हम लोगATION कर देंगी, यहां सी यहां सी अलग कर कर देंगी, बीच में से घुसा देंगी, तो आप सन Common जितने लोग यहाँ पर जया पर जवाब दे रहे हैं, वो लोग यहाँ प करम को कौन सा धर्स आता है सब लोग बताते होma जितने लोग 여 óra पर जोड़े एक एक लाइक तो करी सकते है वीडियो को तो चार एक दो तीन पांच किस ऑप्सन में आ रहा है दोस्तों ऑप्सन नमबर डी में आ रहा है तो जितने लोग यहाँ पर डी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे चलिए अगला कोशन देखते हैं आप से यहाँ पर क्या पूछ को फिर जवाब देने का प्रदास करिए लया आपस में मिलने का मतलब क्या होता एं नियात तो यहां पर दो और बज और तीन वज़ए की बीज में आपस में सुई है, मैं ने थीटा पर आपको फॉर्मॉला बताया है, एक तो उस तरीके से लग जाएगा, यह सिंपल समयाओ, आपको और एक नया तरीका आशियाताओ, ठीक हो तरीके से तो आप लोग लगाई सकते हैं थोड़ा चोटा बताओ, थोड़ा चोटा बताओ, तो अब बताओ, दो बजे और तीन बजे के बीज के अगर हम बात करते हैं, देखिए, आप ऐसे घड़ी दो, घड़ी आपका है न, आपका ये दो बज रहा है, बारा पे सुई होगा, और यहाँ पर दो पे सुई होगा, औ अब पर इनके बीच में कितने का gap है अभी 10 minute का gap है ये बहुत आसान तरीका है पस इसका logic समझ लोगे तो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए आसान हो जाएगा तो ये 10 minutes का gap होता है इसी 10 minutes के दूरी को हमें क्या करना है कवर करना है कि आपस में सुईया जो है आपकी मिल जाएंगी तो इसमें जो मिलने का जो समय दिखा गया समय अगर निकालना हो तो क्या करेंगी 10 गुड़े बस एक चीज याद रखो 12 बटे 11 यह सापेच चाल होता है 12 बटे 11 मिनिट आपका यह सापेच चाल होता है बस इसको ट्रिप के रूप में आद रखेगा जो उनके बीच में गया फैर 10 गुड़े 12 बटे 11 कर दो एंसर आपका कितना जाएगा 120 बटे यानि कि 10 सही 10 बटे 11 भाई इसको हल करोगे 12 बटे कितना आगया आपका 11 आगया इसको हल करोगे 10 सही 10 बटे 11 आजाएगा अब एक कोईशन और मैं आपको बताता हूँ जैसे मालीजी तीन बजे और चार बजे की बीच में कहा जाए तो सिंपल सा तीन और चार की बीच में देखो तो तीन बजे और चार बजे की बंद्रा मिट काइब होता है तो पंद्रा बटे पंद्रा गोडे 12 बटे गयारा कर देंगे बस यह सबसे आसान तरीका है कर उनके बीच कब आपस में मिलेंगी अगर आपस यह पूछा जाए तो आपको यह चीज जो यहाँ पर लगा देना है यह बहुत ही सिंपल सा ट्रिक मैंने आपको बताया था ठीक है तो इस ट्रिक से आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं चलिए बहुत अच्छी बात है काफी लोग ने आपर देखे सही जवाब देने का परयास किया है तो यहाँ पर आज के जो कोशन से कैसे लगी